हे गाइस, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास है moto G60 जो कि बहुत ही अमेजिंग स्पेसिफिकेशंस के साथ आता है। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इस फोन के 40 से ज्यादा अमेजिंग फीचर्स जिनकी मदद से आप इस फोन को बहुत ही अच्छे तरीके से यूज कर पाएंगे। तो फोन के बारे में अच्छे से जानना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और जो भी फीचर सबसे अच्छा लगे मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में, ताकि सब लोगों को इस फोन के बेस्ट फीचर्स पता चल पाए। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज आपको इस फोन के बारे में बता दूं, इस फोन में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है और बाय डिफॉल्ट इस फोन में आपको अडेप्टिव रिफ्रेश रेट एनेबल करके दिया गया है। अगर आप सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर एडवांस्ड के अंदर आपको डिस्प्ले रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है कि आप 60 हर्ट्ज, 120 हर्ट्ज और ऑटो के बीच में स्विच कर सकते हैं। अभी तक जितना मैंने फोन को यूज किया है मुझे ऑटो में कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने के लिए मिला, काफी अच्छा एक्सपीरियंस मिला है। लेकिन अगर आपको ऑटो में स्टटर्स मिलते हैं तो आप 120 हर्ट्ज वाला मोड यूज कर सकते हैं ज्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस लेने के लिए। दोस्तों, मोटो का अगर आप कोई भी फोन परचेस करते हैं तो सबसे ज्यादा अमेजिंग फीचर्स आपको इस मोटो आइकन के अंदर मिलते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सबसे पहला ऑप्शन आपको पर्सनलाइज का मिलता है, जिसके अंदर अगर आप स्टाइल्स में जाएंगे तो काफी सारी चीजें कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप यहाँ पर एक न्यू थीम क्रिएट करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पर डिफरेंट फोन्ट्स का ऑप्शन मिलता है, आप चूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको एक्सेंट कलर चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, जो भी आपको अच्छा लगे। और यहाँ पर आपको बहुत सारे आइकन शेप्स भी दिए गए हैं जो कि काफी ज्यादा अमेजिंग दिखते हैं। जो भी आपको अच्छा लगे वो यहाँ पर चूज करके आप नेक्स्ट कर सकते हैं। उसके बाद लेआउट का ऑप्शन आपको मिलता है, वो आप चूज कर सकते हैं और इसको आप सेव करके अप्लाई कर सकते हैं। पर्सनलाइज के अंदर दूसरा अमेजिंग ऑप्शन आपको वॉलपेपर्स का देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर आपको इंटरैक्टिव वॉलपेपर्स का सपोर्ट भी दिया गया है। मतलब कि एक तरीके के लाइव वॉलपेपर्स हैं और जब आप टच करते हैं स्क्रीन के ऊपर उसका भी एक एक्शन आपको देखने के लिए मिलता है। जैसे कि यहाँ पर ये वाला वॉलपेपर अगर आप देखेंगे, काफी सारे डिफरेंट डिफरेंट अमेजिंग वॉलपेपर्स हैं जो कि आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों काफी सारे जेस्चर्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलते हैं। सबसे पहला जेस्चर है यहाँ पर क्विक कैप्चर का। अगर आप इसको अनेबल रखते हैं तो फोन को इस तरीके से दो बार ट्विस्ट करके आप जल्दी से कैमरा ओपन कर सकते हैं। जैसे कि फोन मैंने ऐसे पकड़ा है, दो बार अगर मैं ट्विस्ट करूंगा कैमरा यहाँ पर ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा। अगला जेस्चर यहाँ पर फास्ट फ्लैश लाइट का है, मतलब कि अगर आप फोन को दो बार चोप करते हैं इस तरीके से तो आप फ्लैश लाइट को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। जैसे कि फोन मैंने इस तरीके से पकड़ा है, अगर मैं दो बार चोप करूंगा तो फ्लैश लाइट टर्न ऑन हो जाएगी और दोबारा से अगर मैं दो बार चोप करूंगा तो फ्लैश लाइट यहाँ पर टर्न ऑफ हो जाएगी। अगला अमेजिंग फीचर यहाँ पर आपको थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट का मिलता है। अगर आप आसानी से स्क्रीनशॉट कैप्चर करना चाहते हैं तो आप इसको एनेबल कर सकते हैं और थ्री फिंगर से कहीं भी होल्ड कीजिए और आपका स्क्रीनशॉट कैप्चर हो जाएगा। जनरली काफी सारे स्मार्टफोन्स में होल्ड करके स्वाइप करना होता है, लेकिन इस फोन में सिर्फ आपको इस तरीके से होल्ड करना है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, यहाँ पर आपको सेटिंग्स के अंदर एक्सेप्शंस का लिस्ट देखने के लिए मिलता है। अगर आप कोई गेम्स प्ले करते हैं जिसमें आप थ्री फिंगर्स को यूज करते हैं तो उसमें आपको टच से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स ना हो, इसके लिए यहाँ पर आप उस ऐप को यहाँ पर एक्सेप्शंस में ऐड कर सकते हैं। कोई भी गेम है मैंने अभी इंस्टॉल नहीं कर रखा, लेकिन आप उन एप्लीकेशंस को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अगला फीचर यहाँ पर आपको लिफ्ट टू अनलॉक का देखने के लिए मिलता है, जो कि आपको हेल्प करता है फोन को तेजी से अनलॉक करने के लिए। आपका फोन कहीं भी रखा होगा, जैसे ही आप फोन को उठाएंगे फोन का फेस अनलॉक काम करना शुरू कर देगा और जैसे ही आपका फेस सामने आएगा फोन तुरंत से अनलॉक हो जाएगा। तो जल्दी से जल्दी अनलॉक करने के लिए आप इस फीचर को यूज कर सकते हैं। अगला अमेजिंग फीचर यहाँ पर दोस्तों आपको फ्लिप फॉर डीएनडी का मिलता है। अगर आप डीएनडी मोड बार बार अपने फोन पर यूज करना चाहते हैं तो आप इस फीचर को ऑन करके जस्ट अपने फोन को फ्लिप करके रख सकते हैं। जैसे ही फोन को फ्लिप करके रखेंगे डीएनडी मोड ऑटोमेटिकली एनेबल हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही आप वापस फोन को उठाएंगे डीएनडी मोड ऑटोमेटिकली डिसेबल भी हो जाएगा। अगला अमेजिंग फीचर यहाँ पर पिकअप टू साइलेंस का है। अगर आपके फोन पर कोई भी कॉल आ रही है, उसकी आवाज रिंग आपको सुनाई दे रही है, आप फोन को जस्ट ऊपर उठाएंगे किसी भी सरफेस से, फोन की रिंग ऑटोमेटिकली साइलेंट हो जाएगी। तो उसके लिए आप इस फीचर को यूज कर सकते हैं। एक और बहुत ही अमेजिंग फीचर यहाँ पर आपको स्वाइप टू स्प्लिट स्क्रीन का देखने के लिए मिलता है। अगर आप इस फीचर को एनेबल रखेंगे और उसके बाद किसी ऐसी एप्लीकेशन में चल जाते हैं जो कि स्प्लिट स्क्रीन को सपोर्ट करता है और आप इस तरीके से स्वाइप कर सकते हैं, वो ऐप ऑटोमेटिकली स्प्लिट स्क्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा। जेस्चर्स के बाद यहाँ पर आपको अमेजिंग फीचर्स मोटो डिस्प्ले के अंदर देखने के लिए मिलती हैं, जहां पर पहला फीचर है पीक डिस्प्ले, जो कि एम्बिएंट डिस्प्ले जैसा एक फीचर है जो कि आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले वाले फोन्स में देखने के लिए मिलता है। यहां पर आपको आईपीएस डिस्प्ले मिलता है, लेकिन ये peak display always on display से भी एक बेहतर फीचर है। इसमें आप नोटिफिकेशंस को कंट्रोल भी कर सकते हैं, मतलब कि नोटिफिकेशन देख सकते हैं कि क्या है पूरा मैसेज, उसको अगर आप डिलीट करना चाहें, डिसमिस करना चाहें वो भी कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली रिप्लाई कर सकते हैं। एक चीज आपको बोलूंगा कि यहाँ पर आप सेटिंग्स में जाके टैप टू वेक को एनेबल कर दीजिएगा, ताकि जब भी आप लॉक स्क्रीन पर हैं आप जस्ट टैप करके उस ऑलवेज ऑन स्क्रीन या फिर पीक डिस्प्ले को देख पाएं। और यहां पर आप देख सकते हैं जब भी कोई नोटिफिकेशन होगा इस तरीके से कोई नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और इसको अगर आप डिसमिस करना चाहें तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। डिस्प्ले के अंदर एक और बहुत ही अमेजिंग फीचर आपको अटेंटिव डिस्प्ले का मिलता है। अगर आप चाहते हैं कि जब तक आप अपने फोन की तरफ देख रहे हैं आपका फोन लॉक ना हो या फिर स्क्रीन डिम ना हो, मतलब कि कुछ सेकंड बाद फोन ऑटोमेटिकली लॉक हो जाता है, आप उसको प्रिवेंट करना चाहते हैं तो आप इस अटेंटिव डिस्प्ले के फीचर को एनेबल कर सकते हैं। उसी के साथ अगर आप नीचे जाएंगे तो और भी काफी सारे अमेजिंग फीचर्स हैं यहाँ पर, जैसे कि एक गेम टाइम का फीचर आपको मिलता है जो कि गेमिंग असिस्टेंट जैसा एक फीचर है। अगर आप सेटिंग्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आप एक अलग तरीके की लाइट्स एनेबल कर सकते हैं। जब भी आप कोई गेम ओपन करेंगे तो आपको एक डिफरेंट तरीके की लाइटिंग अपने फोन के ऊपर देखने के लिए मिलेगी। या फिर आप टूल किट एनेबल करना चाहते हैं, जब भी आप कोई गेम प्ले करते हैं टूल किट के अंदर कुछ एप्लीकेशंस को ऐड करना चाहते हैं या फिर नोटिफिकेशंस को ब्लॉक करना चाहते हैं, गेमिंग असिस्टेंट जैसे फीचर्स यहाँ पर आपको मोटो गेम टाइम के अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं। उसी के साथ यहाँ पर आपको ऑडियो इफेक्ट्स का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। अगर आप इक्वलाइजर यूज करना चाहते हैं, बेसिकली अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपको स्पीकर के ऑडियो को एनहेंस करने का ऑप्शन मिलेगा। आप अपनी मर्जी के हिसाब से जैसा साउंड आपको पसंद है उस हिसाब से यहाँ पर इक्वलाइजर की सेटिंग्स कर सकते हैं। यहाँ पर एक और बहुत ही अमेजिंग फीचर दोस्तों आपको मीडिया कंट्रोल्स का भी देखने के लिए मिलता है।
अगर आप चाहते हैं कि आप अपने वॉल्यूम की की मदद से मीडिया को कंट्रोल कर पाएं, मतलब कि सॉन्ग्स को नेक्स्ट या प्रीवियस कर पाएं, तो आप इस फीचर को ऑन कर सकते हैं। जब भी आपका फोन लॉक होगा आप वॉल्यूम अप की को लॉन्ग प्रेस करके नेक्स्ट सॉन्ग पर जा पाएंगे या फिर वॉल्यूम डाउन की को लॉन्ग प्रेस करके प्रीवियस सॉन्ग पर जा पाएंगे। इस फोन में आपको इनबिल्ट स्क्रीन रिकॉर्डर भी दिया गया है जो कि आप कंट्रोल सेंटर में से यूज कर सकते हैं। अगर आप यहां पर देखेंगे, इसके ऊपर अगर आप लॉन्ग टैप करते हैं तो यहां पर आप इसकी कुछ सेटिंग्स कर सकते हैं, जैसे कि आप maximum full H D sixty F P S का स्क्रीन रिकॉर्डिंग इस फोन में कर सकते हैं। हालांकि यहां पर साउंड सोर्स को सेलेक्ट करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। इस फोन में दोस्तों अगर आप कोई वोल्टी इनेबल्ड सिम यूज करते हैं तो आप इस फोन में नेटिव वीडियो कॉलिंग और वाईफाई कॉलिंग जैसे फीचर्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी रैंडम नंबर अगर आप डायल करते हैं तो यहां पर आपको वीडियो कॉल का ऑप्शन मिल जाता है। वाईफाई कॉलिंग को अगर आप एनेबल या डिसेबल करना चाहते हैं उसके लिए आपको सेटिंग्स में नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर सिम को सेलेक्ट करना होगा और यहां पर एडवांस्ड के अंदर आपको वाईफाई कॉलिंग के ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएंगे। इस फोन में आपको डार्क मोड या फिर डार्क थीम का ऑप्शन भी मिलता है, लेकिन उसको आप कंट्रोल सेंटर में से एनेबल नहीं कर सकते। उसको एनेबल करने के लिए आपको सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर डार्क थीम को एनेबल करना होगा और यहाँ पर आप इसको शेड्यूल भी कर सकते हैं। और यहाँ पर काफी अच्छे तरीके का डार्क मोड है। कुछ बैकग्राउंड्स आपको पिच ब्लैक, बहुत ही ब्लैक देखने के लिए मिलेंगी, कहीं-कहीं आपको थोड़ा ग्रे बैकग्राउंड देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर अगर आप डायलर में चल जाएंगे तो थोड़ा ग्रे बैकग्राउंड आपको मिलेगा। काफी अच्छे तरीके से सिस्टम वाइड डार्क मोड यहाँ पर इंप्लीमेंट किया गया है। दोस्तों एक और बहुत ही अमेजिंग फीचर आपको यहाँ पर बेड टाइम मोड का देखने के लिए मिलता है जो कि आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसके अलावा आप यहाँ पर क्लॉक के ऊपर क्लिक करके यहाँ से भी इस फीचर को यूज कर सकते हैं। बेसिकली इस फीचर को अगर आप यूज करते हैं तो फोन ध्यान रखेगा कि आपको कितने बजे सोना है, कितने बजे उठना है, मतलब कि आपको टाइम सेटअप करना होगा कि आप हर रोज कितने बजे उठते हैं और कितने बजे सोते हैं। उसके बाद फोन ऑटोमेटिकली आपके सोने के टाइम पे ग्रे स्केल मोड एनेबल कर देगा, आपके डिस्प्ले के कलर्स को बंद कर देगा, नोटिफिकेशंस की वॉल्यूम को बंद कर देगा। यहाँ पर आप कुछ और सेटिंग्स भी इसकी कर सकते हैं कि आपको डू नॉट डिस्टर्ब एनेबल करना है या नहीं, या फिर आपको स्क्रीन को डार्क रखना है या नहीं, मतलब कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो आपको मिलता है उसको अगर आप बंद करना चाहते हैं वो भी आप चीज यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप जाते हैं तो आपको इस फोन में स्क्रीन कास्ट या फिर डाटा ट्रांसफर के भी काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। कनेक्शन प्रेफरेंसेस के अंदर आपको एनएफसी का सपोर्ट मिलता है, वायरलेस डिस्प्ले आप यूज कर सकते हैं, उसी के साथ near by share, Android Auto, Chromebook, काफी सारे ऑप्शंस हैं जिसकी मदद से आप स्क्रीन शेयर या फिर डाटा ट्रांसफर कर सकते हैं। इस फोन में एक बहुत ही अमेजिंग फीचर आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री का भी मिलता है। सेटिंग्स के अंदर एप्स एंड नोटिफिकेशन के अंदर अगर आप नोटिफिकेशंस के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री एनेबल करने का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप इसको एनेबल करेंगे तो फोन जो है वो रिसेंट नोटिफिकेशंस सारे यहाँ पर स्टोर करता रहेगा। अगर आप गलती से किसी नोटिफिकेशन को स्वाइप कर देते हैं, डिसमिस कर देते हैं, तो आप यहाँ पर आके दोबारा उस नोटिफिकेशन को देख सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री को यहाँ पर एनेबल रखना होगा। एक और अमेजिंग फीचर यहाँ पर आपको बबल्स का या फिर फ्लोटिंग नोटिफिकेशंस का दिया गया है। अगर आप चाहते हैं जैसे ही कोई मैसेजिंग वाली ऐप का नोटिफिकेशन आपको आए या फिर मैसेज कोई आए तो वो ऑटोमेटिकली बबल के फॉर्म में ओपन हो जाए, तो आप यहाँ से allow apps to show bubbles को एनेबल रख सकते हैं और ये ऑप्शन आपको यहाँ पर नोटिफिकेशंस के अंदर देखने के लिए मिल जाता है। नोटिफिकेशंस के अंदर एक बहुत ही अमेजिंग फीचर आपको स्वाइप फिंगरप्रिंट फॉर नोटिफिकेशंस का भी मिलता है। अगर आप एडवांस्ड के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे स्वाइप फिंगरप्रिंट फॉर नोटिफिकेशंस को एनेबल करने का ऑप्शन मिलेगा। इसके बाद आप अपने फिंगरप्रिंट सेंसर की मदद से नोटिफिकेशन पैनल या फिर कंट्रोल सेंटर को कंट्रोल कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर अगर आप बैटरी के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको बैटरी परसेंटेज को भी इनेबल करने का ऑप्शन मिलता है। बाय डिफॉल्ट आपको स्टेटस बार में बैटरी परसेंटेज नहीं दिखेगी, लेकिन अगर आप इसको इनेबल करेंगे तो यहाँ पर आपको बैटरी परसेंटेज दिखना शुरू हो जाएगा। बैटरी के अंदर एक और अमेजिंग फीचर आपको ऑप्टिमाइज्ड चार्जिंग का मिलता है। अगर आप बहुत लंबे टाइम के लिए फोन को चार्जिंग पर लगा के रखते हैं तो इस फीचर को आप ऑन रख सकते हैं। फोन जो है वो 80% तक फास्ट चार्ज होगा, उसके बाद चार्जिंग बहुत ज्यादा स्लो हो जाएगी और फोन बेसिकली धीरे-धीरे सीखता रहेगा कि आप कितने टाइम के लिए फोन को चार्जिंग पर लगा के रखते हैं और उतने टाइम में ही कोशिश करेगा कि आपका फोन ऑटोमेटिकली फुल चार्ज हो जाए। सेटिंग्स के अंदर साउंड के अंदर एक बहुत ही अमेजिंग फीचर आपको मल्टी वॉल्यूम का मिलता है। अगर आप डिफरेंट ऐप्स का वॉल्यूम जो है वो डिफरेंट कंट्रोल करना चाहते हैं, जैसे कि पीसी में आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, मतलब कि अगर आप यूट्यूब चला रहे हैं तो उसका वॉल्यूम आप अलग से ऐप के अंदर से कंट्रोल कर सकते हैं, अगर आप हॉटस्टार देख रहे हैं तो उसका वॉल्यूम अलग से कंट्रोल कर सकते हैं। ऐसे ही इस ऑप्शन को एनेबल करके आप फोन में भी वो सब चीजें कर सकते हैं। और दोस्तों इस मल्टी वॉल्यूम के फीचर को अगर आप एनेबल रखते हैं तो एक और बहुत ही अमेजिंग फीचर जो आपको मिलता है, अगर आप वॉल्यूम को चेंज करते हैं और इस आइकन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको ऐप वॉल्यूम के साथ साथ प्ले यूट्यूब ऑन का फीचर भी मिलता है। मतलब कि अगर आप किसी स्पेसिफिक ऐप के वॉल्यूम को, साउंड को किसी डिफरेंट डिवाइस के ऊपर प्ले करना चाहते हैं, वो चीज भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर अगर आप नीचे स्क्रॉल करके सिस्टम के अंदर आते हैं तो यहाँ पर आपको एक अमेजिंग फीचर अडेप्टिव परफॉर्मेंस का भी मिलता है। अगेन एक एआई का फीचर है, फोन ऑटोमेटिकली समझने की कोशिश करता है कि किस टाइम पर आप किस एप्लीकेशन को यूज करते हैं, ऑटोमेटिकली उन एप्लीकेशंस को रैम में स्टोर करके रखता है ताकि जब भी आप उस एप्लीकेशन को ओपन करें वो जल्दी से ऑन हो जाए और जो एप्लीकेशंस को आप ज्यादा यूज नहीं करते उसको रैम से क्लियर करता रहता है ताकि आपका रैम मैनेजमेंट अच्छा रहे। तो ये सब चीजें आप अडेप्टिव परफॉर्मेंस की मदद से कर सकते हैं। सिस्टम के अंदर एक और अमेजिंग फीचर आपको जेस्चर्स के अंदर देखने के लिए मिलता है क्विकली ओपन कैमरा का। हालांकि इसको यूज करने के लिए पहले आपको इस ऑप्शन को बंद करना होगा जो कि है ट्रिपल प्रेस पावर की। इसके बाद यहाँ पर आप क्विकली ओपन कैमरा के फीचर को एनेबल कर सकते हैं और बेसिकली किसी भी स्क्रीन से अगर आप पावर की को दो बार प्रेस करेंगे तो आप डायरेक्टली कैमरा ऐप को ओपन कर सकते हैं। सिस्टम के अंदर एक और अमेजिंग फीचर आपको मल्टी यूजर्स का भी मिलता है। अगर आप मल्टीपल यूजर्स क्रिएट करना चाहते हैं, मतलब कि सेकंड स्पेस जैसा एक फीचर है, एक से ज्यादा लोग एक ही फोन को यूज करना चाहते हैं तो आप यहां से इसको टर्न ऑन कर सकते हैं और यहां पर ऐड यूजर कर सकते हैं। दोनों यूजर का डाटा डिफरेंट रहेगा, कॉन्टैक्ट्स डिफरेंट रहेंगे, सारी चीजें डिफरेंट रहेंगी और दो लोग एक ही फोन को काफी अच्छे से यूज कर पाएंगे। चलिए दोस्तों कैमरा के अंदर कुछ कैमरा के अमेजिंग फीचर्स आपको बताता हूं। सबसे पहली चीज आपको इस फोन में 108 मेगापिक्सल का लेंस देखने के लिए मिलता है।
उसको अगर आप यूज करना चाहते हैं तो आप थ्री बार्स के अंदर यहाँ पर आप अल्ट्रा रेजोल्यूशन मोड को चूज कर सकते हैं। उसी के साथ अगर आप अल्ट्रा वाइड या फिर मैक्रो में फोटोज क्लिक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इसके ऑप्शन मिल जाते हैं। फोटोज मोड के अंदर अगर आप इस आइकन के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक्टिव फोटोज कैप्चर करने का भी ऑप्शन मिलता है। मतलब कि अगर आप चाहते हैं कि फोटोज में थोड़ा सा मूवमेंट कैप्चर हो जाए, एक तरीके का छोटा सा एक सेकंड का वीडियो कैप्चर हो जाए ऑटोमेटिकली, तो वो चीज आप एक्टिव फोटोज की मदद से कर सकते हैं। हालांकि ये चीज ऑटोमेटिकली ऑटो पर सेट करके दिया गया है, अगर आप इसको यूज नहीं करना चाहते तो यहां से आप इसको ऑफ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियोस की अगर आप बात करें तो इस फोन में आप 4K ultra HD videos 30 FPS पर शूट कर सकते हैं। 4K 60 FPS का ऑप्शन आपको नहीं मिलता, हालांकि 4K 30 FPS आप फ्रंट और रियर दोनों कैमरा से कर सकते हैं। अगेन अगर आप स्लो मोशन वीडियोस भी कैप्चर करना चाहती हैं उसका सपोर्ट भी आपको फ्रंट और रियर दोनों कैमरास में मिलता है। और अगर आप रेजोल्यूशन की बात करें तो आप फुल एच डी 120 FPS या फिर एच डी 240 FPS के ऊपर स्लो मोशन कैप्चर कर सकते हैं। दोस्तों इस फोन में जब आप कोई वीडियो कैप्चर कर रहे हैं तो वीडियो कैप्चर करते टाइम ही प्राइमरी लेंस और अल्ट्रा वाइड लेंस के बीच में स्विच कर सकते हैं। आप देख सकते हैं वीडियो अभी कैप्चर हो रहा है और अगर मैं चाहूं तो यहाँ पर क्लिक करके अल्ट्रा वाइड में स्विच कर सकता हूं। उसके बाद वापस अगर मैं नॉर्मल में स्विच करना चाहता हूं तो ये टोगल स्विच यहाँ पर आपको मिल जाता है। अगर आप पोर्ट्रेट फोटोज इस फोन में शूट करते हैं दोस्तों तो पोर्ट्रेट फोटोज में आपको बैकग्राउंड ब्लर को मैनुअली कंट्रोल करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर ये जो बार है, ये जो कंट्रोल है, इसकी मदद से आप पीछे का जो ब्लर है उसको कम या ज्यादा कर सकते हैं। काफी सारे इंटरेस्टिंग मोड्स भी इस फोन में आपको देखने के लिए मिलते हैं। अगर आप थ्री बार्स पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहला इंटरेस्टिंग मोड यहाँ पर कटआउट मोड है। अगर आप पोर्ट्रेट फोटो क्लिक करते हैं और अगर आप चाहते हैं सिर्फ फेस की फोटो को आप कट कर दें, बैकग्राउंड आप रिमूव कर दें, तो वो चीज आप कटआउट मोड की मदद से कर सकते हैं। उसके बाद एक अमेजिंग फीचर यहाँ पर आपको स्पोर्ट कलर का मिलता है। अगर आप पूरे फ्रेम में चाहते हैं कि सिर्फ एक कलर जो है वो रहे, बाकी सारा फोटो जो है वो ब्लैक एंड व्हाइट हो जाए, मतलब कि इस तरीके की कुछ फोटो आप कैप्चर करना चाहते हैं, आप देखते हैं सिर्फ ब्लू कलर यहाँ पर आपको दिखेगा, बाकी पूरा ब्लैक एंड व्हाइट फोटो है। तो ये सब चीजें आप स्पोर्ट कलर की मदद से कर सकते हैं, जिसको आप फोटोज और वीडियोस दोनों में यूज कर सकते हैं। एक और अमेजिंग फीचर यहाँ पर आपको सिनेमा ग्राफ का मिलता है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो में पूरा फ्रेम जो है वो स्टिल रहे, सिर्फ फ्रेम का कुछ एरिया जो है वो मूविंग रहे, मतलब आप सिर्फ अपने आप को मूविंग रखना चाहते हैं और बैकग्राउंड को स्टिल करना चाहते हैं, तो वो चीज आप काफी अच्छे से कर सकते हैं अगर आप सिनेमा ग्राफ का मोड यूज करते हैं। उसी के साथ इस फोन में आपको प्रो मोड या फिर मैनुअल मोड भी देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप कैमरा जैसी सेटिंग्स जो है वो करना चाहते हैं, आप normal lens, ultra wide lens या फिर मैक्रो लेंस तीनों के लिए ये चीजें कर सकते हैं। इवन फ्रंट कैमरा के लिए प्रो मोड यूज कर सकते हैं, हालांकि वीडियोस के लिए प्रो मोड आप नहीं यूज कर सकते हैं। एक और अमेजिंग फीचर यहाँ पर आपको डुअल कैप्चर का मिलता है। अगर आप फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों से एक साथ रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, इवन आप रियर कैमरा में अल्ट्रा वाइड लेंस में स्विच कर सकते हैं, या फिर ऊपर नीचे कैमरास को स्विच करना चाहते हैं, या फिर व्यू आप चेंज करना चाहते हैं कि किस तरीके से आप, आपको दोनों कैमरा दिखते हैं, ये सारी चीजें आप डुअल कैप्चर मोड में कर सकते हैं। लास्ट फीचर मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इस फोन में आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी कैप्चर कर सकते हैं। अगर आप कोई नॉर्मल स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो यहां पर आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट कैप्चर करने के लिए एक आइकन मिलता है, उसको आप टैप कीजिए।
फोन ऑटोमेटिकली स्क्रॉल करेगा और एक लॉन्ग स्क्रीनशॉट यहाँ पर कैप्चर कर देगा। अगर आप यहाँ पर देखेंगे एक लॉन्ग स्क्रीनशॉट पूरी सेटिंग्स को मैंने एक ही स्क्रीनशॉट में यहाँ पर कैप्चर कर लिया है। तो अभी के लिए इस वीडियो में यही था दोस्तों। I hope ये फीचर्स आपको काफी ज्यादा अच्छे लगे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। नीचे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अमेजिंग लगा है और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।